आपके पास रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन उसके बावजूद सबका प्राइस टैग अलग है। तो आप, क्योंकि एक बार गया हुआ ग्राहक कभी लौट कर नहीं आता। यूपी में तो कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने स्किल को सीख लिया वो आसानी से हर ग्राहक के साथ डील कर पाएगा। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई ग्राहक तीन तरह के होते हैं, ब्रांड कॉन्शियस, क्वालिटी कॉन्शियस और प्राइस कॉन्शियस। तो पता है सबसे ज़्यादा कमेंट किस पर आए? सर जो बजट कॉन्शियस क्लाइंट है ना, उससे कैसे डील करें, इसके बारे में बताओ। तो आज हम बात करेंगे how to deal with low budget client, ऐसे ग्राहक के साथ कैसे धंधा करें जिनका बजट ही कम है। आप देखो आपकी शॉप पर भी पूरे दिन में कम से कम दस लोग ऐसे आते होंगे जो प्रोडक्ट देखते हैं, पसंद करते हैं और फिर पूछते हैं इसका प्राइस क्या है, और प्राइस पूछते ही किनारा कर जाते हैं, है ना। चाहे बिजनेस हो, प्रोफेशन हो, हर जगह ये समस्या बहुत बड़ी समस्या है। अभी एक प्रोग्राम आया था शार्क टैंक इंडिया, जिसमें अश्नीर ग्रोवर ने एक बात कही थी। वो बात वैसे है तो कड़वी, पर कहीं ना कहीं सच भी है कि भारत का जो ग्राहक है ना, वो इतना लीचड़ है, इतना कंजूस है, इतना मक्खी जूस है कि उसको प्रोडक्ट सस्ता भी चाहिए, बढ़िया भी चाहिए, सुंदर भी चाहिए, टिकाऊ भी चाहिए और ब्रांड भी चाहिए। कहने का मतलब उसके पास खाने का स्थान तो एक निवाले का है, पर चाहता वो पूरे पांचों निवाले एक साथ खाना है, है ना। तो ऐसे क्लाइंट के साथ कैसे डील करें, ये समझना बहुत जरूरी है। और सच बताऊं, ये है भी बहुत टेढ़ी खीर। जिस व्यक्ति ने स्किल को सीख लिया वो आसानी से हर ग्राहक के साथ डील कर पाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी लीकेज तो कहीं ना कहीं रहेगी। ऐसा हो ही नहीं सकता कि वन इज टू वन का सेल्स रेशो हो जाए, है ना। तो बात करते हैं लो बजट क्लाइंट के साथ कैसे डील करें। सबसे पहले clearly define scope of work. आप जो काम वो करवाना चाहता है या जो भी प्रोडक्ट वो चाहता है, उसका स्कोप ऑफ वर्क उसको डिफाइन कर दें। जैसे हमारे यहाँ जब मॉडुलर किचन को लेने आता है तो स्कोप ऑफ वर्क में बहुत सारी चीजें होती हैं। जैसे किचन में कैबिनेटरी भी बनेगी, हार्डवेयर भी होगा, एक्सेसरी भी होगी, स्टोन भी लगेगा, अप्लायंसेस भी होंगी, टाइलिंग वर्क भी होगा। तो हम उसको स्कोप ऑफ वर्क बता देते हैं कि भाई हमारा काम केवल कैबिनेटरी सेगमेंट का और हार्डवेयर एक्सेसरी का है और अप्लायंसेस का है। अब स्कोप ऑफ वर्क में जितना उसका बजट है उसी हिसाब से अपने पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को हम समझा पाते हैं और बता पाते हैं, और उसी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम प्रोडक्ट ऑफर करते हैं। आपकी शॉप पर भी ऐसा आपके पास होता है कि भाई आपके पास रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन उसके बावजूद सबका प्राइस टैग अलग है। तो आप उसकी चीजों को समझते हुए, जरूरत को समझते हुए क्या ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट आप दिखा सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सेट रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन। अभी ग्राहक के मन में क्या रहता है, जैसे आप देखिए, मान लीजिए आपका रेडीमेड गारमेंट का एक स्टोर है और वहां पर एक बड़ा मोटा सा कोई पुरुष आता है और वो देखता है यार डमी के ऊपर एक जैकेट है और एक ट्राउजर है। कहता है यार कितनी बढ़िया फिटिंग यहां पर आ रही है सर, ऐसी जैकेट चाहिए, ऐसा ट्राउजर चाहिए। लेकिन जब वो खुद उसको फंसा फंसा के पहनता है ना, तो देखने में कार्टून लगने लग जाता है। क्यों? क्योंकि उसका बॉडी स्ट्रक्चर ही खराब है। उसके जो रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है ना, वो वैसी नहीं मिल पाती जैसा वो चाहता है। इसीलिए उसकी रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करो कि उसके ऊपर वो चीज़ कैसे लगने वाली है। पहन के देख लो, डिफाइन कर लो, सही लगे तो आपके लिए है, फिर उसके प्राइस के बारे में बात करो और समझ लो कि किस प्राइस बैंड में वो प्रोडक्ट खरीदना चाहता है। उससे ओवर प्राइस का जब प्रोडक्ट दिखाएँगे तो शायद उसको पसंद नहीं आएगा। लेकिन कई सेल्समैन एक नई स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, वो क्या करते हैं, जो क्लाइंट का बजट है ना, पहले उसे थोड़ा सा ऊपर का प्रोडक्ट दिखाते हैं और बाद में जब वो उसको पसंद करता है या कहता है कि मेरा इतना बजट नहीं है, फिर low बजट पर दिखाते हैं ताकि उसको लगे कि हाँ ये वाला सस्ता है, है ना। उसके बाद ऑफर ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन। हर व्यक्ति के पास ना हर समस्या के अलग-अलग समाधान होते हैं, तो आप देखिए कि आपके ग्राहक के बजट के हिसाब से आपके पास कौन-कौन से ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस हैं। जैसे कई बार आप शू लेने जाते हैं, उसने कहा भाई ठीक है ये शू एडिडास का पंद्रह हज़ार का है, लेकिन आप बाटा में लेते हैं तो वो सात हज़ार का है, छः हज़ार का है। अगर कोई दूसरा ब्रांड, जनरल ब्रांड लेते हैं तो वो आपको तीन हज़ार में भी मिल जाएगा। ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस आपके पास क्या है वो उसको ज़रूर सजेस्ट करो। और कई बार ग्राहक ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन में लेना पसंद कर लेता है, लेकिन मान लीजिए आपका ग्राहक रिजिड हो जाए कि नहीं मुझे बाटा का ही चाहिए लेकिन इस प्राइस में चाहिए, तो आप देखिए कि क्या उस प्रोडक्ट को उस प्राइस में बेचने पर आपका नॉमिनल मार्जिन कवर हो रहा है, आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर हो रही है। यदि यस तो आप उसको प्रोडक्ट जरूर दें, क्योंकि एक बार गया हुआ ग्राहक कभी लौट कर नहीं आता। यूपी में तो कहते हैं कि एक बार लगा बाजार दोबारा से नहीं बैठता, तो यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद स्ट्रीमलाइन योर प्रोसेस, अपने पूरे प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन कर दें। आप बताएँ कि भाई ज़्यादातर ये उन केसेस में होता है जहां पर प्रोडक्ट की डिलीवरी होने का समय और प्रोडक्ट की डीलिंग होने के समय में बहुत बड़ा अंतर है, तो उसका पूरा प्रोसेस स्ट्रीमलाइन करें। जैसे आप रेडीमेड गारमेंट अगर आप देखेंगे तो वहाँ प्रोडक्ट स्ट्रीमलाइन नहीं होता, वो तो ग्राहक आएगा, चीज़ पसंद करेगा, देखेगा और ले जाएगा। लेकिन जहाँ पर कस्टमाइज पैंट शर्ट बनाई जा रही है तो स्ट्रीमलाइनिंग क्या है कि पहले फैब्रिक सिलेक्शन होगा, उसके बाद में साइजिंग होगा, उसके बाद में उसमें क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, क्या-क्या एक्सेसरी लगेगी, उसके हिसाब से आपका कॉस्टिंग आएगा। तो उसके बजट को समझते हुए उसके पूरे रिक्वायरमेंट को स्ट्रीमलाइन कर दें। उसके बाद कम्युनिकेट क्लियरली एंड ऑफन, हमेशा अपने ग्राहक को हर चीज़ स्पष्ट रूप से बताएं कि भाई इस बजट में ये वाले प्रोडक्ट मिलेंगे, इस बजट के ये, इस बजट के ये हैं, और बार-बार उसको बताते रहें कि उसके बजट के अकॉर्डिंग कौन सा प्रोडक्ट सुटेबल उसके लिए रहेगा। उसके बाद build a long term relation. कुछ लोग क्या करते हैं, आप देखिए आज भी आपको ऐसे शॉपकीपर मिल जाएंगे जहां ग्राहक आए, पांच सात दस बीस आइटम देखे, उसके बाद ना ले, तो क्या कहता है अरे जाना दिमाग खराब करने आ गया, अरे भाई साहब आपको लेना भी है या नहीं। मान लीजिए उस ग्राहक को लेना था पर आपकी कोई एक बात उसको पिंच कर गई, तो वो उस समय तो लेगा ही नहीं, लेकिन भविष्य में भी आपकी शॉप पर नहीं आएगा। इसीलिए अपने ग्राहक के साथ एक रिलेशन जरूर बिल्ड करें, क्योंकि जो आज प्रोडक्ट नहीं ले रहा है हो सकता है भविष्य में उसको जरूरत हो, और यदि आपका, आ, बात करने का तरीका, आपका रिलेशन डेवलप करने का तरीका अच्छा है तो वो आगे भी आपसे डील करेगा। इसीलिए कभी भी ग्राहक से अपना रिलेशन खराब ना करें। एक अच्छा संपर्क और संबंध हमेशा आपको आने वाले समय में नए रेफरल्स देना शुरू कर देगा। इसीलिए अगर आप लो बजट क्लाइंट से डील करना चाहते हैं ना, तो ये कुछ बेसिक स्टेप्स हैं, इनको अपने जीवन में ढालिए, इनको अपनाइए, अपनी सेल्स स्किल्स में ये गुण डेवलप कीजिए तो आप आसानी से लो बजट क्लाइंट से डील कर सकते हैं। यदि उसके बावजूद भी ग्राहक छूट जाता है तो ध्यान रखिएगा कि इस ब्रह्मांड पर हर ग्राहक आपका ग्राहक नहीं है, वो किसी और व्यक्ति से कोई और प्रोडक्ट, कोई और क्वालिटी, कोई और प्राइस पर खरीदेगा और आपके पास भी आपका प्रोडक्ट लेने के लिए कोई और व्यक्ति किसी और प्राइस पर आपके साथ डील करेगा। इसके अलावा चैनल पर सेल्स को लेकर ना 20 से ज्यादा वीडियोस हैं, आप उन वीडियोस को देखेंगे तो सेल्स की नई टेक्निक आप समझ पाएंगे, सीख पाएंगे और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर पाएंगे। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।